हाई फ्रेंड्स आज हम देखेंगे एंड्रोइड फोन को PC पे कैसे कास्ट करना है जैसे लाप्टॉप या PC पे कैसे कास्ट करना है जैसे आप अगर विंडोज विंडोज 10 का लाप्टॉप यूज करते हो तो उसमें डायरेक्ट सेटिंग है कनेक्ट ऑप्शन है यहाँ पे इस कनेक्ट ऑप्शन के थ्रू आपकर डिवाइस यहाँ सर्च होगा और यू कैन डिरेक्ली कास्ट यूर मोबाईल ऑन यूर लाप्टॉप बट अगर आपके पास विंडोज 10 लाप्टॉप नहीं है या लेटेस्ट वर्जन का एंड्रोइड फोन नहीं है फिर भी आप अपका मोबाईल स्क्रीन लाप्टをप कास्ट बसकते हो थो सबसे पहले होचि कहें सबसे पहले आपके मोबाईल में सेटिंस्ग ऑपशन में जाना है यह मैंने मेरा फोन लाप्टॉप प्पश्त किया है तो रह आपको यहां dai बाता रहा हूं किन सेटिंग्स में अब्वाइज इनफोर्मेशन करके ऑप्षन में करें सबसे पहले तो आपको यह डeveloper ऑप्षन होना चाहिए अगर यह नहीं है तो यह अबाउट फोन में आपको जाना है about phone में device information करके option है यह device information पर आप जाओगे तो यह build number है build number पर आपको कम सब्सक्राइब पाच बार टिक करना है पाच बार इसी मुझे message आ रहा है no needy you are you are already a developer so a developer option उसके बाद आएगा जब आप पाच बार इस पर क्लिक करोगे तो I already got the developer option so आपको यह developer options में जाके USB debugging option है वो by default off रहता है तो इसे on करना है तो यह USB debugging on करना है उसके बाद mobile के play store में जाके आपको wiser app डाउनलोड करना है यह play store में यह wiser control on pc यह app आपको डाउनलोड कर रहा है मैंने already इसे डाउनलोड किया है तो मैं इसे डाउनलोड नहीं करूंगा और यह app डाउनलोड करने के बाद आपको आपके PC या लाप टॉप पे Google Chrome में जाना है जो के लेट मी शो यू यू ए Google Chrome पे जाके आपको wiser search करना है जैसे viser extension for Chrome तो यह आपको फर्स्ट वाला ही URL आएगा इसका यह Chrome वेब में जाके आपको अभी मैंने already डाउनलोड किया है इसलिए यहां launch आप करके आ रहा है बट इधर आपको add to Chrome करके option आएगा और उस पे आपको क्लिप करना है वो क्लिक करने के बाद आपको यह ऐसे वाइसर करके add आप आपके Chrome में add हो जाएगा once it added in your Chrome तेन आपको launch आप पे क्लिक करना है launch आप पे क्लिक करने के बाद चूज डिवाइस मिन्स आपका डिवाइस यहां detect होगा मेरा already phone यहां detect हो रहा है तो यहां आपका screen डिवाइस डिटेक्ट होगा उसे आपको और यह है मेरा वाइसर आप जो मैंने इंस्टॉल किया है यह रहा मेरा वाइसर आप और यहां आमने हमारे गुगल गुगल क्रोम में एड किया है वाइसर आप और जस्ट यही स्टेप्स है आप आपका डिवाइस फोन एंड्रोइड फोन ओल्ड हो या निव हो आप अपने PC पे कास्ट कर सकते हो लैप्टॉप पे कास्ट कर सकते हो thank you for watching this video अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज मेरा चानल subscribe करो thank you very much